आते हम लोग कल कहाँ तक छोड़े थे? कल कोनो बकलो ला गया था क्लास में हाँ? उसके चक्कर में पूरा क्लास गड़बड़ हो गया था। आज ज़्यादा नहीं पढ़ाएँगे, मेरा गला बज गया। हम शायद बताए थे चौवन, पचपन, चौ चौहत्तर से बचा, बताना था, सेवेंटी फोर से। चलिए, सेवेंटी फोर देख लेते हैं। कहाँ गायब हो गया सेवेंटी फोर? ये है। थोड़ा और छोटा कर देते हैं। स्टार्ट किया जाओ। चलिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर कह रहा है कि पूना पैक्ट, यानी पूना समझौता की बात कर रहा है। चलिए, पूना पैक्ट कब हुआ था? कहने का सेंस है इनका, पूना समझौता उन्नीस सौ उन्नीस सौ बत्तीस में किसके बीच हुआ था? पूना समझौता हुआ था ये 24 सितंबर के दिन। दिन कौन सा था भाई? 24 सितंबर का दिन था। और ये पूना समझौता हुआ था 24 सितंबर 1932 को। गांधी जी और अंबेडकर साहब के बीच हुआ था पूना समझौता। गांधी एवं अंबेडकर के बीच पूना समझौता हुआ था। देखिए इसमें मेन बात, बातें क्या थी पूना समझौता की मेन बात। पूना समझौता में भीमराव अंबेडकर की अलग मांग थी और गांधी जी का अलग विचार था। दोनों की विचारधाराएँ अलग अलग थी। महात्मा गांधी और गांधी दोनों, ऐसा नहीं था कि महात्मा गांधी दलितों के विरोध में थे, लेकिन सब समर्थक में थे। भीमराव अंबेडकर क्या चाहते थे कि हिंद, पहले तो पाकिस्तान भी इसी में था तो भारत का नक्शा ही अलग था, म्यांमार वगैरह सब 1932 में तो एक ही में थे सब। तो भीमराव अंबेडकर का कहना था कि हम चाहते हैं दलितों के लिए एक अलग क्षेत्र घोषित कर दीजिए कि ये क्षेत्र दलितों का क्षेत्र है, ये क्षेत्र इधर दलितों का क्षेत्र, इधर दलितों का क्षेत्र, मतलब दलित जहां जहां दलित ज्यादा हैं वो क्षेत्र ही आप घोषित कर दीजिए कि दलितों का है। हमको लगभग आप 48 सीट दे दीजिए, हम दलितों के लिए खुश हो जाएंगे, हमको यहाँ पे दलित के लिए। लेकिन महात्मा गांधी जानते थे कि अगर दलितों को एक जगह बसा देंगे तो वहाँ केवल दलितों का वर्चस्व रहेगा, कहीं एक जगह में किसी एक जाति के लोगों को रहने से उसका वर्चस्व हो जाता है वहाँ पर। तो गांधी जी अनशन पे बैठ गए यरवदा जेल में 1932 में, जबकि इसकी घोषणा डोनाल्ड रैमजे मैकडोनाल्ड ने कर दिया था 1932 में तृतीय गोलमेज सम्मेलन के वक्त में। तो अंबेडकर बहुत खुश थे, लेकिन महात्मा गांधी भूख हड़ताल पे बैठ गए। तो जब महात्मा गांधी भूख हड़ताल पे बैठे तो हिंदुस्तान के जितने लोगों का जो संवेदना थी वो महात्मा गांधी के साथ थी, क्योंकि वही उस वक्त के जबरदस्त लीडर थे। दूसरा कोई उतना बड़ा हिंदुस्तान को लीड करने वाला उतना नहीं था जो अकेले पूरे हिंदुस्तान को लीड कर सके। जैसे सुभाष चंद्र बोस का जो वर्चस्व था वो मेनली उत्तर भारत को लेकर था, दक्षिण भारत में उतना वर्चस्व स्थापित नहीं कर पाए वो।
दूसरा कि सुभाष चंद्र बोस एक युवा थे तो अक्सर आप देखेंगे ना, जैसे आपको हम खुद एग्जाम्पल देते हैं, अगर हम किसी गांव के मुखिया के चुनाव में खड़ा हो जाए तो कोनो वोटे नहीं देगा सब, क्यों? कहेगा तो ये तो लौंडा छौंडा ही क्या करेगा, और कोनो बुढ़वा खड़ा हो जाए तो दे देता है। तो एक नेतृत्व में इसका भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो एज का भी, तो महात्मा गांधी का थोड़ा एज भी ज़्यादा था और पढ़े लिखे भी थे, अमीर भी थे, इसलिए महात्मा गांधी जब जेल में बैठे तो अंबेडकर को लग गया कि भाई साहब, भीमराव अंबेडकर को लग गया कि भाई समझौता कर लेना ठीक है, कहीं बुढ़ऊ जेल में मर गए तो फिर हमको बाहर लोग मार डालेंगे लोग कि यही के चक्कर में मरे हैं। तो महात्मा गांधी ने कहा अंबेडकर साहब से कि देखिए आप जितना सीट मांग रहे हैं ना, हम इससे दुगुना सीट देने को तैयार हैं। आप 48 मांग रहे हैं, हम डेढ़ सौ से ज़्यादा आपको, एक सौ, आप सैता, हम एक सौ अड़तालीस आपको दे देंगे, आप टेंशन नहीं लीजिए। लेकिन आप ये मत कहिए कि ये क्षेत्र मतलब दलितों का रहेगा। तो महात्मा गांधी अंबेडकर कहें कि मतलब आप क्या कहना क्या चाहते हैं। तो महात्मा गांधी ने जो नियम सुझाया था वो आज भी लागू है। मतलब ये वाला एरिया दलितों के लिए है, ये एरिया दलितों के लिए, ये एरिया दलितों के लिए, लेकिन अगले साल ये एरिया दलितों का नहीं रहेगा। अब इस एरिया से दलित चुनाव लड़ेगा, अब इस एरिया से लड़ेगा, इस एरिया से लड़ेगा। तो आप लोग में भी देखिएगा, कभी मुखिया के चुनाव में क्या होता है कि इस बार महिला सीट हो गया तो अगली बार दलित सीट हो गया, अगली बार सामान्य हो गया, मतलब फिक्स नहीं रहता है, चेंज होते रहता है। तो महात्मा गांधी कहें कि हमको पूरे हिंदुस्तान के दलितों का मतलब जो पिछड़े जाति के लोग हैं उनका ध्यान रखना, इसलिए हम हर जगह कोशिश करेंगे कि कन्वर्ट करते करते उनकी सीटों को दिया जाए। तो अंबेडकर साहब रेडी हो गए, कहेंगे ठीक है। तो इसको कहा जाता है कि आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन प्रणाली था, मतलब आरक्षण था और साथ में चुनाव लड़ना था, इस बार यहाँ, इस बार वहाँ, इस बार यहाँ, ऐसे दलितों का जो क्षेत्र था वो ट्रांसफर होते गया। जबकि अंग्रेजों ने मुसलमानों के लिए ये एरिया रिजर्व कर दिया था, आगे जाके क्या हो गया, ये देश बन गया। तो महात्मा गांधी को भी इस बात का अंदेशा था कि आगे जाके कुछ गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए महात्मा गांधी ने कहा कि भैया आपको आरक्षण देंगे लेकिन सहित चुनाव लड़िए। और जबकि पाकिस्तान में क्या था, यहाँ भी आरक्षण था मुसलमानों को, लेकिन चुनाव क्षेत्र कैसा था, पृथक था, अलग था, यानी उसका चुनाव क्षेत्र अलग था, पृथक निर्वाचक मंडल था। और दलितों के लिए कौन सा निर्वाचक मंडल दे दिया गया, संयुक्त निर्वाचन, जबकि मुसलमानों के लिए पृथक था। दोनों में अंतर समझ में आ गया। महात्मा गांधी से यह समझौता दो लोगों ने कराया था, तेज बहादुर सप्रू और मोतीलाल नेहरू। ये दो लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका थी इनके समझौते कराने में। इसमें ऑप्शन बताएंगे कौन सा होना चाहिए। ऑप्शन नंबर इसमें होना चाहिए ये महात्मा गांधी 24 सितंबर 1932 को तेज बहादुर सप्रू और नेहरू के बीच में हुआ था। मोतीलाल नेहरू ने इसमें समझौता कराए थे। सॉरी मोतीलाल नेहरू नहीं, जवाहरलाल नेहरू, सॉरी मोतीलाल नेहरू बोल दिए। तेज बहादुर सप्रू और जवाहरलाल नेहरू ने अंबेडकर साहब और गांधी जी के बीच में समझौता कराया था। अब गांधी जी को लगा कि भीमराव अंबेडकर बड़ा मतलब दलित कार्ड खेल रहे हैं कि हम दलितों के साथ हैं। तो महात्मा गांधी ने ना कहा कि ये काम करते हैं, दलितों को हम अपने फेवर में लेते हैं। तो महात्मा गांधी ने कहा दलितों को कि रे भाई अंबेडकर साहब तुमको दलित बोलता है, बोलो कितना गलत बात है, तुम लोग दलित थोड़े हो, तुम लोग भगवान के भेजे हुए लोग हो। तो भगवान मतलब होता है हरि और जन मतलब होता है लोग। तो उन्होंने क्या नाम दे दिया? हरिजन बोल दिया। कहा कि तुम भगवान, तुम लोग तो भगवान के भेजे हुए लोग हो, तुम्हारी सेवा करना हम लोग का परम कर्तव्य है, इसलिए तुम्हारी सेवा करने में हमारी भलाई है। हर व्यक्ति दलितों की सेवा करे। इसलिए महात्मा गांधी ने आंदोलन चला दिया कि दलित सेवक संघ, मतलब हरिजन सेवक संघ। तो हरिजन, दलितों का नाम क्या रख दिया महात्मा गांधी ने? हरिजन नाम रख दिया। तो हरिजन सेवक संघ यानी भगवान के जो भेजे हुए लोग हैं उनके, तो जो हरिजन लोग थे यानी दलित लोग, वो खुश हो गए, कहें कि भाई भीमराव अंबेडकर से अच्छा तो महात्मा गांधी हैं, सब महात्मा गांधी की ओर हो गए सब। अब भीमराव अंबेडकर जैन धर्म, बौद्ध धर्म अपना लिए, कहें कि बड़ी टफ है ये सब बात। राजनीति बहुत टफ होता है यहाँ पे। तो महात्मा गांधी हम अंबेडकर के बीच, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ये हो गई है। नेहरू इन लोग के बीच में नहीं हुआ था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन थे? अब बताएंगे ये कौन होंगे इसके संस्थापक? आगा खान एवं सलीमुल्लाह खान के सहयोग से 1906 में ढाका में हुआ था। इसकी स्थापना कहाँ हुआ था? ढाका में हुआ था। इसकी स्थापना किसने किया था पता है? मिंटो द्वितीय। मिंटो द्वितीय स्थापना में सहायता किसने किया था? मिंटो द्वितीय। और ये मिंटो को भारत में दंगा फसाद यानी सांप्रदायिकता का जनक कहा जाता है, क्योंकि ठीक इससे चार साल बाद यानी 1909 में इसने मुसलमानों के लिए एक अलग क्षेत्र घोषित कर दिया 1909 में, जो आज पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है। तो मुसल पाकिस्तान की नींव असल में 1906 में मिंटो द्वितीय ने ही रख दिया था, लेकिन किसी को खास समझ में आया नहीं था। ये महात्मा गांधी को समझ में आ गया था, इसीलिए उन्होंने यही चाल जो मिंटो चला था वही चाल दोबारा वो दलितों के नाम पर चलना चाहते थे, जिसलिए उन्होंने सफल होने नहीं दिया। तो इसमें आगा खान हो जाएगा। 1906 में स्थापना ढाका में किया था। मोहम्मद अली जिन्ना तो ये आगे जाके मुस्लिम लीग के अध्यक्ष बने थे और बहुत ही प्रखर अध्यक्ष बने थे, बहुत आगे ले गए थे मुस्लिम लीग को। भाई मोहम्मद अली, मौलाना मोहम्मद अली अलग है, ये मोहम्मद अली जिन्ना है। अगला देखिए, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब हुआ था? ये पिछला दरोगा का क्वेश्चन है, पाँच जून दो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस पिछला दरोगा का ये क्वेश्चन था। देखिए ये इनके बीच में समझौता क्यों हुआ? आज मेरी आवाज कुछ भारी भारी लग रही होगी, गला बज गया मेरा, तबीयत गड़बड़ है। अब देखिए महात्मा गांधी जो थे वो आंदोलन करना चाहते थे, तो आंदोलन करने के लिए वो 1930 में महात्मा गांधी ने इरविन को एक बारह सूत्री मांग दे दिया। कहा कि भाई इरविन तू हमारा ये बात मान ले। इरविन कहा भाग रहे तो हम बात ना मानेंगे, हमेशा तू आंदोलन करता है। तो महात्मा गांधी ने क्या किया, आंदोलन कर दिया और इन्होंने डांडी आंदोलन किया, पैदल आंदोलन पे निकल गए। जितने पैदल निकले उतने बवाल होने लगा। डांडी नामक स्थान पर पहुंचे, ये नीचे डांडी है और यहाँ नमक कानून तोड़ दिया। महात्मा गांधी ने ऐसा मुद्दा अपनाया जो हर लोगों को जरूरत था, नमक। नमक पर महंगाई बहुत ज़्यादा था, टैक्स ज़्यादा था, तो नमक कानून तोड़ दिया यहाँ पर आके। उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन चला दिया। इतना ना भयानक ये आंदोलन हो गया कि 1931 आते आते इसकी खबर और चली गई कहाँ पर? लंदन में। और लंदन में लंदन में जो वहाँ ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे रैमजे मैकडोनल्ड, इन्होंने एक मीटिंग बुलाई थी जिसका नाम था गोलमेज सम्मेलन। उस मीटिंग में कोई गया ही नहीं था भारत में। भारत से कांग्रेस का प्रतिनिधि नहीं गया था। और उस समय भारत की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस थी और उसका कोई भी प्रतिनिधि भारत नहीं आया था। तो रैमजे मैकडोनल्ड ने ना इंडिया में फ़ोन करके इरविन को गरियाया, रे चट्टा कहीं का तुमको बोले थे कि भारत से नेता को भेजने के लिए कहीं नहीं भेजा। तो इरविन कह रहा कि महाराज यहाँ गांधिया आंदोलन करके बैठल है, हम क्या करें? तो वो कहा, ए गांधी को समझाओ जल्दी जल्दी। तो गांधी जी को समझाने के लिए 5 मार्च 1931 को, 5 मार्च 1931 को दिल्ली में एक समझौता हुआ, जिसे हम लोग दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जानते हैं। इसी समझौता को गांधी इरविन समझौता कहते हैं। सरोजनी नायडू ने गांधी को और अंबेडकर को दोनों को संयुक्त रूप से दो महात्मा कहकर बुलाया है। दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा, इसे दिल्ली पैक्ट भी कहते हैं और दो महात्मा कहकर क्या किया है, बुलाया है। इसी बीच में महात्मा गांधी से इरविन ने कहा कि देख भैया, हम तोरा से हाथ जोड़ते हैं गांधी, ये आंदोलन खत्म कर और सीधे सीधे तू लंदन चल जाओ, राजा का बात मानना चाहे मत मानना, एक बार प्लीज यहाँ से चले जाओ, अगर चले जाओगे तो हमारी नौकरी बच जाएगी। यही महात्मा गांधी के जीवन की सबसे बड़ी भूल है। यहीं पे महात्मा गांधी इरविन से नहीं कर पाए, क्योंकि यही वो इकतीस है जब भगत सिंह को फांसी दिया जा रहा था। तो महात्मा गांधी ने शर्त रखा, शर्त ये रखा कि जितने भी अपराधी जेल में हैं अगर आप उन्हें छोड़िएगा तभी हम भाग लेने जाएंगे। यहाँ इरविन में एगो चाल चल दिया, उसने कहा कि जितने भी राजनीतिक कैदी हैं हम सबको रिहा कर देंगे। तो राजनीतिक कैदी उसे कहा जाता है जो आंदोलन में गया है, जबकि भगत सिंह को तो बम फेंकने के आरोप में गिरफ्तार किया था, उन पर आपराधिक मुकदमा था। तो ये कहें कि आप जितने भी कैदियों को छोड़ना है छोड़े, तो ये इरविनवा तो चाल चल दिया, उसने कह दिया ठीक है मैं सारे राजनीतिक कैदियों को छोड़ देंगे। अब ये लंदन भाग लेने चल गए, तब पता चला कि रे भाई साहब उन पे तो राजनीतिक मुकदमे नहीं था। लेकिन यहाँ महात्मा गांधी से गलती हुई थी, उनको स्पष्ट कहना चाहिए था कि आप भगत सिंह को छोड़ेंगे कि नहीं छोड़ेंगे। अब यहाँ समझिए दो बातें जो आपको आपको ये समझने में गलत हो सकता है। पहला कि महात्मा भगत सिंह ने जो बम फेंका था उससे किसी की जान नहीं गई थी, कोई व्यक्ति मरा नहीं था, इसलिए महात्मा गांधी खुद वकील होकर ये कॉन्फिडेंस थे कि इनके ऊपर आपराधिक मुकदमा नहीं चलेगा, वो एक राजनीतिक रूप से विरोध कर रहे थे। लेकिन चूंकि हम लोग गुलाम थे तो भाड़ में गया गुलामी में नियम कानून, जो सरकार चाहेगी वही चाहेगी। तो महात्मा गांधी तो अपने हिसाब से सही कहे थे कि भैया जितने राजनीतिक अपराधी हैं, अगर आप आपके मन में एक सवाल आएगा कि महात्मा गांधी को तो कहना चाहिए जितने भी कैदी हैं सबको रिहा कीजिए, तो भाई उस समय भी रेप होते थे, तो उस समय भी मर्डर होते थे और सच में अपराधी थे, तो सबके सब छूट जाएंगे। तो महात्मा गांधी का भी तो प्रस्ताव एक तरह से सही था कि जितने राजनीतिक कैदी हैं जो देश की स्वतंत्रता की मांग करें उन्हें छोड़िए। लेकिन ये हरामी के बच्चे अंग्रेजों ने कानून में फेर बदल, मतलब उनका अपना कानून था, उन्होंने कहा कि नहीं भगत सिंह राजनीतिक कैदी नहीं है, इनको भेज दिए सब कहाँ पर, लंदन में ही चल गए भाग लेने के लिए लंदन में, वहां पर वहां जाके दूसरे बवाल हो गया। पहला ये तो हो गया महात्मा गांधी की है, लेकिन महात्मा गांधी ने एक और पहली गलती ये हो गई कि महात्मा गांधी समझ नहीं पाए कि अंग्रेज ऐसा झूठ मतलब गलती करेगा सर। दूसरा, कि महात्मा गांधी लाख चिल्ला लेते सब ना, या कुछ भी कर लेते, अगर अंग्रेज चाह देते सब कि हमको किसी को फांसी देना है तो दे देते सब, आपके बहस से कोई मतलब नहीं रखता है, क्योंकि जज तो वही थे, अल्टीमेट फैसला उनको देना था, आप कुछ नहीं कर सकते थे। आप अगर इसका एग्जाम्पल देना चाहेंगे तो खुद 1942 में महात्मा गांधी की हत्या का प्लान अंग्रेजों ने कर दिया था। महात्मा गांधी जब आमरण अनशन पर बैठे थे 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में, तो अंग्रेजों ने स्पष्ट कर दिया था इस बार हम आपको नहीं देंगे खाना पीना, और महात्मा गांधी को चौदह दिन तक खाना पीना नहीं पूछा था, बेचारा अपने से खाना खाए थे, जान रहे थे कि हमरे टपका देगा भगत सिंह के साथ। लेकिन कुछ भी कहिए, जब भी इतिहास लिखा जाएगा महात्मा गांधी का ये बात काले अक्षरों में लिखा जाएगा कि आप लंदन से पढ़ के आए, वकील बन के आए, बैरिस्टर बन के आए, आपका यही काम था कि सरकार कैसे कानून का खिलवाड़ करेगी। जब आप नहीं समझ पाए तो एक आम आदमी क्या समझेगा इस देश को। तो कहीं ना कहीं यह महात्मा गांधी की गलती थी। अगर हम ये कहते हैं कि नहीं महात्मा गांधी हंड्रेड परसेंट निर्दोष थे तो ये गलत है। यहाँ फिफ्टी परसेंट जिम्मेदार अंग्रेज थे और फिफ्टी परसेंट जिम्मेदार महात्मा गांधी था। लेकिन महात्मा गांधी को भी ये नहीं पता था कि जो भगत सिंह जो बम फेंके हैं वो खाली कुर्सियों पे फेंके थे और खुद अपनी गिरफ्तारी दिए थे कि हमें गिरफ्तार कर लीजिए, इंकलाब जिंदाबाद बोलकर। तो महात्मा गांधी खुद एक वकील थे। जैसे मान के चलिए हम और आप वकील नहीं है, लेकिन कम से कम इतना तो जानते हैं कि हम कहीं बम फेंक देंगे और अगर किसी की मौत नहीं होगी तो फांसी की सजा नहीं होने वाली। जैसे हम एक और आप कानून एक अमूमन यही जानते हैं, फांसी तभी होता है जब हम किसी की जान ले लें, हम किसी को गोली मारे, अगर बच भी गया तब भी फांसी नहीं होगा हमको, क्योंकि फांसी के लिए एक बहुत बड़ा क्राइम होना चाहिए। तो गांधी जी को यह समझने में भूल हो गई कि भैया ये, लेकिन भूल हो गई किस काम के आप वकील थे यहाँ पर, लेकिन इतिहास तो आपकी भूल को माफ करने के लिए नहीं बैठा, आपकी भूल को भूल कह के इतिहास दोहराते रहेगा। और यहाँ जब जब आएगा, जब भी भगत सिंह को प्यार करने वाले इस देश में रहेंगे, तब तक गांधी को यहाँ पर केवल इस गलती के लिए गाली सुनना ही पड़ेगा। हम महात्मा गांधी के केवल ये देखिए, हम हो या दुनिया का कोई हो, महात्मा गांधी का यही एक गलती था जीवन का, बाकी कोई गलती नहीं था महात्मा गांधी का, ये बड़ी गलती। बाकी जीवन में इंसान है तो गलती करेगा ही करेगा। तो आप समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर गांधी इरविन समझौता क्या था, आगे बढ़े, कब हुआ था? 1931 में महात्मा गांधी इरविन के बीच हुआ था। हाँ <laughs> चलिए, हमको क्या कर रहा है सर चुनाव में उठने के लिए कमेंट कर रहा है सर चुनाव में उठे। भाई साहब हमारे बस का नहीं है ये सब। चुनाव में कौन उठ सकता है? जिसे झूठ बोलना आता है, जो अंधा भक्त हो कि हाँ यही सही है या यही खराब है। तो भैया हम किसी के हंड्रेड परसेंट, आप कल देखते होंगे हम गांधी जी का बहुत समर्थन कर रहे थे, आज हम गांधी जी को क्या बोले कि आप ही की गलती है। तो हम भाई हंड्रेड परसेंट ना हम किसी के समर्थक हैं ना विरोधी हैं। आप सच कहिएगा तो आप अगर हमारे हत्यारे भी हैं तो हम कहेंगे कि नहीं व्यक्ति सही था, और झूठ बोलेंगे तो आप हमारे खुद के पिताजी का ना रहेंगे, हमारे पिताजी अगर झूठ बोलेंगे तो हम बोल देंगे कि झूठ बोल रहा है ये आदमी। तो हमसे ये सब नहीं हो पाएगा। नेता के लिए क्या चाहिए भाई? <laughs> बहुत बड़ा कट्टर झूठ बोलने वाला होना चाहिए, खड़े झूठ बोल दे एकदम। देख रहे हैं यूपी में हाथरस में क्या हुआ है, महिला दलित का रेप करके गला जबान काट के रीढ़ की हड्डी तोड़ दिया गया है। और पुलिस में जब वो रिपोर्ट लिखवाने गया है तो पुलिस ने रिपोर्ट लिखा है कि छेड़खानी हुई है। और उसके बाद भी लोग कहते हैं कि सर जाति के नाम पे आरक्षण क्यों हो जाता है। देख लो भैया ये आरक्षण का नतीजा। सारा कानून है ना दलितों को, दलित को अगर चमार बोल दीजिएगा तो जेल हो जाती है। अरे भैया जरा ये देखो यहाँ पर, अगर ये दलित नहीं रहती ना, कोई बड़े जाति की रहती या किसी नेता की लड़की रहती या अमीर की लड़की रहती, तो भाई इस देश में तीन चीज को, नेता हैं, पैसा वाले हैं, ऊंचे जाति के हैं, तो लोग ज्यादा थोड़ा वैल्यू देता है आपको। आप लोग समझ रहे हैं इसको? गलत हुआ यार देश में, मूडे अजीब हो गया। बताइए, किसी महिला, एक लड़की कमेंट की सर महिला होना पाप है, क्या कीजिएगा भाई, महिला होना पाप नहीं, महिला लक्ष्मी होती है, लेकिन क्या करिएगा, दरिंदे भी हैं सब यहाँ पर। उस राज्य का, उस राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष कौन थे जिसने भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन करने की सिफारिश की थी? फजल अली आयोग। फजल अली आयोग ने कहा था कि राज्यों को भाषा के आधार पर बना दीजिए। इनकी जो रिपोर्ट आई थी 1956 में आई थी, 1956 में रिपोर्ट आई थी, जबकि इनके आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, फजल अली आयोग के। इसी आधार पर, भाषा के आधार पर राज्यों को बनाया गया। किस आधार पर? भाषा के आधार पर बनाया गया राज्यों को। जैसे बंगाल भाषा, बंगाली बोलने वाले के लिए बंगाल, गुजराती बोलने वालों के लिए गुजरात, मराठी बोलने वालों के लिए महाराष्ट्र, इस तरह से बनाया गया था। हालांकि इससे पहले एक एस के धर आयोग थे, उन्होंने कहा था कि इस तरह से भाषा के आधार पर नहीं बनाइए, लेकिन इन्होंने कहा, और अल्टीमेट ये सही भी साबित हुआ। मार, लेकिन इन्होंने कहा था कि ऐसा नहीं है कि मराठी बोलने के लिए महाराष्ट्र है तो जिनको मराठी नहीं आएगी वो महाराष्ट्र नहीं जा सकते हैं। वो भाषा के आधार पर इसलिए बनाई ताकि सहूलियत होगी। अब बिहार में तो भोजपुरी बहुत लोग बोलते हैं लोग, समझा गया, लेकिन जितना नया जमाना का लौंडा है सब, ये जो दो कौड़ी के गाना गाने वाले गायकार हैं सब, पूरे बिहार को गाली सुनवाएगा सब। ऐसा ऐसा गाना बना देता है सब ना कि बिहारियों को लोग आवारा समझने लगते हैं उस गानाओं की वजह से। आगे देखिए, महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में भारतीय राजनीति में प्रवेश लिया? दो क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा। महात्मा गांधी के जीवन का पहला आंदोलन दक्षिण अफ्रीका में था, साउथ अफ्रीका में, लेकिन भारत में पहला आंदोलन उनका चंपारण में था। महात्मा गांधी का पहला आंदोलन कहाँ था? चंपारण में था। देखिए, महात्मा गांधी के दिमाग में बैठा था कि बिहार की धरती जो है ना वो क्रांति की धरती रही है, क्योंकि महात्मा बुद्ध भी जो थे वो भी कहाँ के रहने वाले थे? बिहार से। ज्ञान प्राप्त हुए यहाँ पर और क्रांति यहाँ से कर लिए थे। और उसके बाद आप देखेंगे महावीर स्वामी को, वो भी यहीं से निकले, अशोक को देखिए यहीं से निकले, इसलिए महात्मा गांधी को भी लगा कि यही जगह सही है, बिहार से आंदोलन को स्टार्ट करते हैं। रीजन क्या, आप आज भी बिहार से आंदोलन चालू कीजिएगा तो सफल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ कुछ बोलिए वो मुद्दा बन जाएगा। ना यहाँ रोजगार है, ना यहाँ विकास है, ना यहाँ सुरक्षा है, ना यहाँ कोई स्टडी का कोई लेवल है, कोई बढ़िया यूनिवर्सिटी नहीं है जिसे आप कह सकते हैं कि हाँ बिहार की यूनिवर्सिटी इंडिया लेवल की है। पटना यूनिवर्सिटी एक बिहार की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है, उसमें आधे टीचर की सीट खाली है, किस काम की यूनिवर्सिटी रह गई वहाँ पे? तो वहाँ पे एक मुद्दा भी हो सकता है, इसलिए इन्होंने बिहार में उठाया चंपारण में। चंपारण की जो समस्या थी वो सच में बहुत खराब समस्या थी। चंपारण में तीन कटिया पद्धति लागू किया गया था, मतलब जिसकी बीस कट्ठा जमीन है ना, तो प्रत्येक बीस कट्ठा जमीन पर तीन कट्ठा आपको नील बोना था।
अब नील की एक खराबी होती है कि जहाँ नील बो देंगे तो अगले तीन साल तक वहाँ फ़सल नहीं हो सकता है। तो नील अंग्रेज़ बोआ देते थे सर, और उसकी बीस कट्ठा में से तीन कट्ठा ज़मीन तो बंजर बना के चले गए सर। और नील बोआते थे सब ज़बरदस्ती, और नील को औने पौने दाम में खरीद ले जाते थे सर। तो भाई किसान को एक तो, तो नील का ओरिजिनल कीमत नहीं मिलती थी, दूसरा ही ना ही उसकी एक अपनी ज़मीन खराब हो जाती थी। तीन साल में तो आप उसका नौ कट्ठा ज़मीन खराब कर दिए। सोचिए ना, बेचारा जाएगा कहाँ से, सब जमीनें खर्चा करा दिए उसका तो। तो महात्मा गांधी आ गए और यहाँ अनशन पे बैठ गए। गाँव वालों से कहें देख अंग्रेज़ जो है सब पुलिस वाला कहे गो सब बीस गो है सब, लाठी मारेगा सब, भागना मत। अब पुलिस को यही सिखाया जाता है, देखिएगा कहीं पे भी अनशन में जाइएगा ना तो पुलिस क्या करती है, लाठी नहीं मारती, अचानक मारती है, खड़े खड़े रहेगी, धड़ाधड़ धड़ाधड़ मारना चालू होगी ताकि भगदड़ मच जाए। भीड़ में भगदड़ जिधर मचा वो हार जाती है। अब मान के चलिए पुलिस खड़ी है, अगर भीड़ पुलिस पे लगी मारने ना तो फिर पुलिस को भागना पड़ेगा। तो महात्मा गांधी कहें कितनों लाठी मारे आंख बंद कर लेना, भागना नहीं। यही लोगों ने काम किया। पूरा गाँव वाला चंपारण जो अभी वहाँ पर बिहार में है चंपारण, तो सारे लोग इकट्ठा हो गए और नील नील ये जो था तीन कठिया पद्धति इसको समाप्त करना पड़ा। तीन कठिया पद्धति पूछेगा कितना कट्ठा नील बोना था। तीन साल तक फसल बर्बाद हो जाती है नील बोने पे। कपड़ा पे जो नील चढ़ाया जाता था ना उस समय फैशन होता था नील चढ़ाना। आजकल तो <laughs> कपड़े अजीब कर दिया, आधा फाड़ दिया ऐसे हिन्ने उन्ने से जहाँ था, मतलब आज कुछ भी कर दीजिए फैशन है। आपको लगता है हम जिस हिसाब से पहले हम लोग के वक्त में जहाँ ये नाभि होता है ना, ढोड़ी नाभि, यहाँ पैंट पहना जाता था, फिर थोड़ा नीचे घसक गया और नीचे घसक गया और नीचे घसक, कुछ दिन में उघारे घूमेगा सब उस तरह से। फैशन जिस हिसाब से आगे बढ़ रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आगे बढ़े, कितना नंबर होगा इसमें? चंपारण सत्याग्रह। अब इसके बाद देखिए महात्मा गांधी चंपारण सत्याग्रह, डांडी मार्च था ये, तो सूरत सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी का, ये बहुत बड़ा आंदोलन था, जन आंदोलन था महात्मा गांधी का। उन्नीस ये सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन। अगला कितना नंबर क्वेश्चन है? दी गई घटनाओं में निम्नलिखित में से कौन सा कालक्रम यानी टाइमिंग के हिसाब से, डेट के हिसाब से आपको सजाना है, सही सही है। तो बताइए डेट के हिसाब से सजाएँगे। क्रिप्स प्रस्ताव 1942 में आया था, क्रिप्स मिशन 1942 में। फिर यहाँ सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में था, 1930। कैबिनेट मिशन 1946। गड़बड़ हो गया, देख रहे हैं, ये 30 अगर पहले रहता तो 30 बयालीस छियालीस हो जाता। यहाँ देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930, ये तो ठीक है। क्रिप्स प्रस्ताव द्वितीय विश्व युद्ध में भारत से सहयोग मांगने के लिए आया था, लेकिन सहयोग नहीं मिला 1942। भारत में संविधान निर्माण करने के लिए आया था कैबिनेट मिशन 1946। यही सही हो जाएगा सीक्वेंस के हिसाब से। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? B, option number B, Bihar वाला बी। आगे बढ़े, बिहार वाला बी।
दरोगा मेंस का जो डेट आएगा हम आपको मंडे को पूरा क्लियर कर, कल के क्लास में पूरा क्लियर कर देंगे। देखिए आज कम ही क्लास लेंगे, सैटरडे के दिन आपका दस घंटा का क्लास चलेगा, ठीक है। सैटरडे को दस घंटा क्लास चलेगा। हिस्ट्री थोड़ा सा लंबा होता है, मेनली कोशिश ये रहती है कि हिस्ट्री में आपको टॉनिक बैच में आपको ओवर, टॉनिक बैच का मतलब क्या होता है, जितना आप पढ़े हैं ना उसको एक बार रिवाइज करा दे आदमी, दूसरा इसका कोई मकसद नहीं होता। इसमें हम लोग बहुत ज़्यादा अगर पढ़ाने लगेगा आदमी तो बहुत लंबा खींचा जाएगा। आगे देखिए, मैप में जो लड़के मानचित्र में जिन लड़कों का मतलब पेमेंट फंस गया है वो सैटरडे संडे तक कर लेंगे। वो जे आप अगर गांव में रहते हैं तो आपके यहाँ नेटवर्क कम रहता है ना, तो पेमेंट थोड़ा सा कभी फंस जाता है। वो सबके यहाँ होता है बाबू, वो हम लोग की प्रॉब्लम नहीं है, ना ही आपकी, वो बैंक वालों का है। कभी बैंक में जाते हैं कहता है कि लिंक के फेल है, अब पता जब बैंक का लिंक फेल है आप उधर से पेमेंट कर दिए तो थोड़ा सा फंस जाता है, लेकिन धीरे धीरे सब सेटल हो जाता है। सैटरडे संडे, सैटरडे संडे कल फ्राइडे है, आप लोग जिनका पेमेंट फंस गया है वो लोग व्हाट्सअप कर देंगे, अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है तो दोबारा कर देंगे लोग, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखिए, जितने लोग मैप में एडमिशन नहीं लिए हैं, मैप है, पॉलिटी है, इसका एडमिशन क्लोज हो, हो जाएगा, इसमें जल्दी से एडमिशन ले लेंगे लोग, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। आगे देखिए, गांधी जी ने दांडी मार्च किसका उदाहरण था? ले भैया, किसका उदाहरण था? तो दांडी मार्च महात्मा गांधी ने गलती से कर दिया था। देखिए महात्मा गांधी जो थे वो इरविन से कहे थे ना, यहाँ ये, यही वाला बात है ना, इरविन वाला ही बात है, हाँ यहीं पे ये महात्मा गांधी ने दांडी मार्च किया। देखिए महात्मा गांधी जब दांडी मार्च किए तो ये गुजरात के साबरमती आश्रम से निकले यहाँ से, और यहाँ से निकले और वो यहाँ पहुंच गए 6 अप्रैल 1930। 6 अप्रैल 1930 को दांडी मार्च सफल हो गया। ये चले थे 12 मार्च 1930 और पहुंच गए कितने तारीख को? 6 मार्च, लगभग 24 दिन में ये यहाँ पे पहुंच गए थे। ये 24 दिन जब महात्मा गांधी पैदल चले थे ना, तो हजारों की भीड़ महात्मा गांधी के साथ हो गई थी, जबकि शुरुआत महात्मा गांधी केवल 78 लोगों से किया था, जिसमें सरोजनी नायडू भी थे। और महात्मा गांधी का ये दांडी मार्च है ना, इसकी तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से किया गया है। समझ में आ गया नहीं आ गया? दांडी मार्च से। महात्मा गांधी जब यहाँ नमक कानून तोड़े, पीछे घूम के देखे तो करें बाप रे बाप, तो लाखों की भीड़ है भाई, हम एक काम करते हैं, एक नया आंदोलन छोड़ देते हैं। तो यहीं पे एक नया आंदोलन छोड़ दिए, सविनय। सविनय मतलब क्या होता है? एकदम विनय विनती से, एकदम विनम्र तरीके से। अवज्ञा, अवज्ञा मतलब डिसऑर्डर, बात नहीं मानेंगे। आंदोलन मतलब पूरी तरह से मूवमेंट, यानी सिविल डिसोबीडियंस मोटन। सिविल मतलब होता है एकदम इज्जत से, डिसोबीडियंस में मतलब बात नहीं मानेंगे। देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था समझिए। जैसे हम आपसे कहें कि बाबू फालतू कमेंट मत कीजिए, और गलती से उधर से कोनो लिख दिया कि सर जी प्रणाम करते हैं, आप चिल्ला के मर जाइएगा लेकिन हम फालतुए कमेंट करेंगे। यही है सविनय अवज्ञा। माने हम आपका बात नहीं मानेंगे, लेकिन विरोध इतनी इज्जत से करेंगे जितना गुरु जी का इज्जत किया जाता है। महात्मा गांधी ने यही कहा था कि अंग्रेज जो बोलते हैं सब तुम उसका उल्टा करो, लेकिन इज्जत से। अंग्रेजों ने कहा था कि आप अपना नमक नहीं बना सकते हैं, हमसे खरीदिए। तो महात्मा गांधी पूरा बवाल करके लाख लोगों को समुद्र के किनारे निकाल दिए और कहें कि देखिए हम सविनय अवज्ञा आंदोलन, एकदम विनती से, सविनय माने विनती, अवज्ञा माने बात ना मानेंगे, एकदम विनती से कहते हैं कि अंग्रेज महाराज आप कह रहे हैं नमक बना नहीं बनाना है, आप चिल्लाते रह जाइए, हम नमक बनाएंगे। हो गया, यही था सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो कह रहा है क्वेश्चन में कि गांधी जी की दांडी यात्रा किसका एक उदाहरण था? किसका एक उदाहरण था? सविनय अवज्ञा आंदोलन का। किसका? सविनय अवज्ञा आंदोलन। आगे देखिए, पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस में लिया गया था, जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर अधिवेशन में लिया था उन्नीस सौ उनतीस में। लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, जवाहरलाल नेहरू, जे नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू ने लिया था पूर्ण स्वराज का। अब आप कहेंगे पूर्ण स्वराज क्या है, बात समझिए यहां थोड़ी गहराई से। 1928 में, 1928 में मोतीलाल नेहरू, कौन? मोतीलाल नेहरू, एक सम, मोतीलाल जो नेहरू जी के पिताजी थे, इन्होंने एक संविधान बनाया जिसका नाम था नेहरू रिपोर्ट। संविधान का नाम क्या था? नेहरू रिपोर्ट। अब ये लेके गए किसके पास? 28 में बैठा था लॉर्ड इरविन के पास। किसके पास गए? इरविन के पास, कि ये हमारा संविधान है। इसमें बेचारे इन्होंने क्या मांग किया था? इन्होंने मांग किया था कि हमको जो है स्वायत्त राज्य चाहिए। स्वायत्त राज्य का मतलब होता है डोमिनियन स्टेट। डोमिनियन स्टेट मतलब हमको बस इतना कर दीजिए कि हमारे राज्य का शासन, यानी मुखिया, डीएम, एसपी, ये पावर हमको दे दीजिए, देश आप अपने रखे रहिए। इन्होंने इतनी ही बात मानी थी। इरविन ने बेइज्जत करके भगा दिया था मोतीलाल नेहरू को और नेहरू रिपोर्ट फाड़ दिया था। ये देखकर छोटका नेहरू आ, छोटका नेहरू मतलब जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, ये सनक गया। सनक के कहा कि तू हमारी बाप का बेइज्जती किया है। अरे हमारा बाप मांगा क्या था? आजादी मांगा था नहीं ना, केवल वो क्या कहा था कि राज्यों को छूट दे दीजिए, डोमिनियन स्टेट दे दीजिए, हम तोरा औकात दिखाएंगे, इरविन तू टेंशन मत ले, हम को मत समझियो, हम यहाँ के पंडित जी हो, जवाहरलाल नेहरू बड़का पंडित जी था, तो वो इलाहाबाद का। ये क्या किया, उनतीस के बाद, अट्ठाईस के बाद आता है उनतीस, उनतीस में इन्होंने लाहौर अधिवेशन किया और लाहौर अधिवेशन में इन्होंने कहा कि अब हमको डोमिनियन स्टेट नहीं चाहिए, हमको पूर्ण स्वराज चाहिए।
क्या चाहिए? पूर्ण स्वराज। मतलब अब तनी मनी ना, थोड़ा सा तनी मनी मांग रहे थे तो हमारी बाप की बेइज्जती कर दिया, फाड़ दिया हमारा संविधान, बाहर में गया, हमको पूर्ण स्वराज चाहिए। और हम ये कसम खाते हैं कि हम आज से ही आजाद हो गए। तो देखिए, कांग्रेस का जो अधिवेशन होता था वो दिसंबर में होता था। तो दिसंबर उन्नीस सौ, भैया उनतीस होगा ना, छब्बीस लिख दिया, दिसंबर में होता था। तो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने कसम खाया कि हम आज से ही मानेंगे कि हम आजाद हैं। तो दिसंबर के बाद अगला महीना जनवरी आता है, तो इन्होंने कह दिया कि छब्बीस जनवरी, अब ये तो उन्नीस सौ तीस हो जाएगा, उन्नीस सौ क्या हो जाएगा, तीस। तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को इन्होंने स्वाधीनता दिवस घोषित कर दिया और कहा गया कि हर साल छब्बीस जनवरी को हम लोग तिरंगा झंडा लहराएंगे और ये कहकर कि हम स्वतंत्र हैं, हम गणतंत्र हैं। और तब से ये परंपरा चली आई है कि हम छब्बीस जनवरी को अपना झंडा लहराते हैं। छब्बीस जनवरी को कुछ नहीं हुआ था, ना हमारी देश की आजादी हुई थी ना कुछ। छब्बीस जनवरी को तो जानबूझ के संविधान लागू कराया गया, जबकि संविधान तो बन गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, दो महीना क्यों लेट किया गया, यही वजह से। समझ में आ गया कि नहीं? नेहरू, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू एक बहुत ही अच्छे नेता थे, लेकिन तब तक जब तक देश गुलाम था। आजादी के बाद यानी उन्नीस सौ पचास के बाद ये जवान पगला गया, कहा कि अब तो हमको कुछ काम ही नहीं रह गया है, अब एक काम करते हैं, पूरा विश्व का नेता बनेंगे। विश्व के चक्कर में भारत को डुबा दिया जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू तो बहुत एक से एक क्रांतिकारी काम किया। तो समझ में आ गया पूर्ण स्वराज की मांग कब रखी गई थी? उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल। आजादी के बाद ही सारा काम चौपट किया। इस ससुरा का सबसे बड़ा खराब था, एक कश्मीर मुद्दा को यूएनओ में ले गया, एक भारत का वीटो पावर छिनवा दिया, एक उन्नीस सौ बासठ के चीन युद्ध में चीन से लात खा गया। यह तीन को सबसे खतरनाक गलती थी। किसकी? जवाहरलाल नेहरू की। और राजीव गांधी की तो गलती राहुल गांधी। आगे देखिए, ये हो गया अगला क्वेश्चन। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना मदन मोहन मालवीय उन्नीस सौ सोलह, बी एच यू इसे कहते हैं, मदन मोहन मालवीय ने किया था। इन्हें महामना कहा जाता है, मदन मोहन मालवीय। इसमें कौन सा होगा? लाहौर अधिवेशन, इसमें हो गया मदन मोहन मालवीय। अगला क्वेश्चन, शीत युद्ध का अभिप्राय किससे है? इसमें नक्शा वाले जितने लड़के हैं उनको हम पढ़ा दिए थे, कल ही पढ़ाए थे नक्शा में। शीत युद्ध किसके किसके बीच था? अमेरिका और रूस के बीच में था। ये एक वर्चस्व की लड़ाई थी। किसकी थी? वर्चस्व की। एक दूसरे के बीच में ये गोली नहीं चलाए, लेकिन अमेरिका चाहता था पूरी दुनिया इसके साथ आ जाए, रूस चाहता था पूरी दुनिया मेरे साथ आ जाए। इस वजह से ये आपस में न लड़के, जो इनके साथ जाता था उनको रूस मार देता था, जो रूस के साथ जाता था उन्हें अमेरिका मार देता था। अब देखिए, अगर नक्शा में देखेंगे तो अमेरिका पूरब साइड में है और रूस पश्चिम साइड में है। तो ये देखिए, पूरब और पश्चिम के बीच का तनाव था, सही है। पूंजीवाद, अमेरिका में हर चीज प्राइवेट है तो पूंजीवाद है। और साम्यवाद, अमेरिका यहाँ रूस में हर चीज सरकारी था तो साम्यवाद, ये भी लड़ाई थी। महाशक्तियों के बीच की लड़ाई दोनों सही थी। तो इसमें कौन सा हो गया? उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी। मीन कैंप, मेरा संघर्ष किसका है? बेनिटो मुसोलिनी गलत है, हिटलर, एडोल्फ हिटलर का है। मीन कैंप एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा है। बेनिटो मुसोलिनी तो लोल था ससुरा, यहाँ पर लोल था ये, इसको इसी की जनता ने सड़क पे खींच के मार दिया। ये कहाँ का था? ये राहुल गांधी का ननिहाल का था, इटली का। कहा जाने मामा वामा लगेगा कुछ।
नाना चाचा कुछ लगता होगा उसका, ध्यान से। मेजनी, जोसेफ मेजनी, ये इसे इटली का तलवार कहा जाता है। ये आपका बिस्मार्क, बताइए भारत का बिस्मार्क किसे करते हैं? सरदार पटेल को। समझ में आया? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन <clears throat> देखिए, एक को दो से मिलाना है सूची को, यानी ये अलग अलग नाम दे रहे हैं। दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम था मूल शंकर। आगे बढ़े, रामकृष्ण परमहंस, इन रामकृष्ण परमहंस का नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय। स्वामी विवेकानंद का नरेंद्रनाथ दत्त। शिव दयाल साहेब तुलसीदास, शिव दयाल साहब तुलसीदास, ये उनके नाम था। समझ में आ रहा है? गला बजा हुआ है इसलिए आवाज क्लियर नहीं जा रहा होगा, वैसे भी मेरा गला बड़ी अजीब है। हाँ, आवाज ज्यादा हो गया है। देखिए भाई, मेरा गला ही बजा हुआ है तो क्या करेंगे, ज्यादा नहीं पढ़ाएंगे। सैटरडे को ज्यादा दस घंटा पढ़ाएंगे, सैटरडे संडे, संडे को भी क्लास लेंगे। नहीं, दरोगा के डेट को थोड़ा लेके वो लड़के असमंजस में। चलिए देखिए, इनमें से कौन सा सही मिलान है? आत्मीय सभा, राधाकांत डे गलत है। राधाकांत डे ने धर्म सभा की स्थापना किया था, जबकि आत्मीय सभा की स्थापना किया था राजा राम मोहन राय, यानी ये गलत है, पहला दूसरा गलत है। आत्मीय सभा की स्थापना की अगर पूछेगा तो आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय ने किया था, इससे ये सही हो सकता है। धर्म सभा की बात कहेगा तो इसके थे राधाकांत दे, ये सही हो जाएगा। तत्वबोधिनी सभा की अगर बात कहेगा तो ये तत्वबोधिनी सभा, ये थे आपके देवेंद्र नाथ टैगोर, तत्वबोधिनी सभा। और प्रार्थना समाज के आत्माराम पांडुराम, यही वाला एक सही है। बाकी सब क्या किया है, घौच पोच कर दिया एक ही में। आत्मीय सभा राजा राम मोहन राय, धर्म सभा राधाकांत, तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ। हो गया, किसी को दिक्कत? अगला क्वेश्चन कर रहा है कि राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में किया था। ब्रह्म समाज क्या था? ये हमें आधुनिकता की ओर लेकर जा रहा था, यानी ये पश्चिमी सभ्यता की ओर ये प्रेरित था। राजा राम मोहन राय जो थे, इन्होंने सती प्रथा का अंत किया था। राजा राम मोहन राय बहुत छोटे ही थे कि इनकी माता जी का देहांत हो गया। इनका पालन पोषण इनके भाभी ने किया था, जो इनकी भाभी थी। ये बहुत, तो ये अपनी भाभी को ना मम्मी बोलते थे। छोटा बच्चा था, इनको क्या पता कि मेरी मम्मी नहीं है, भाभी इनके। जब ये बारह साल के हुए ना, तो इनके बड़े भैया का देहांत हो गया।
जब बड़े भैया मरे तो इनकी भाभी को उनकी भैया की लाश के साथ जला दिया गया। उन चिल्लाते रह गई लेकिन जला दिया गया। अब ये उनको भाभी तो समझते नहीं थे, उन्हें माँ बराबर समझते थे। अभी बेचारा ने हॉट पे ले लिया कि कहा हम छोड़ेंगे नहीं, अभी सती प्रथा को हम मार अब हम सती प्रथा को जला देंगे। इस सती प्रथा ने मेरी माँ जैसी भाभी को जलाया है, हम इसी सती प्रथा को जला देंगे। तो विलियम बेंटिंक के साथ मिलकर इन्होंने सती प्रथा का अंत किया था राजा राम मोहन राय। इसलिए इन्हें आधुनिक भारत का नक्षत्र देवता कहा जाता है, तारा कहा जाता है, क्योंकि हम वही हिंदुस्तानी हैं जो अलग <laughs> अजब अजब कानून था। बताओ भाई, पति मर गया तो महिला को जला दो, तो भाई किसी की पत्नी मर गई तो पति को भी जला दो, बराबर होना चाहिए ना। गजब गजब कानून था हमारे यहाँ। अरे भाई हिंदुस्तान वाले भी, हमारे यहाँ की संस्कृति वसुधैव कुटुंबकम भी थी और सती प्रथा भी थी। ये बहुत कुरीतियां थी, हर धर्मों में कुछ ना कुछ कुरीतियां मिलती हैं जिसे वक्त के हिसाब से सुधार लिया जाता है हर जगह में। समझ में गया क्या जी? सर्वर पे लोड ज्यादा हो गया। चलिए देखिए थोड़ा सा बहुत थोड़ा सा बफरिंग करेगा सर्वर, बैकएंड सर्वर और अमेज़न के सर्वर पे लोड ज्यादा हो गया। ए डब्ल्यू एस पे भेज दो ना, कुछ कुछ शिफ्ट करते रहो अलग अलग सर्वर पे।
जिनको डेटा का प्रॉब्लम है डेटा नहीं चला
इनमें से किसने मुगल बादशाह को राजा राम मोहन राय ने अपने दूत बनाकर लंदन भेजा था? राजा राम मोहन राय किसको भेजा था? अकबर द्वितीय ने भेजा था। राजा राम मोहन राय को किसने भेजा था? अकबर द्वितीय ने। और राजा राम मोहन राय की मृत्यु भी लंदन में हो गई थी। इनके सर पे चोट लगने से मेनिंजाइटिस हो गया था। इनको क्या हो गया? मेनिंजाइटिस हो गया था। अकबर द्वितीय ने भेजा था। क्यों भेजा था? इस ससुरा का पेंशन घटा दिए थे सब। देखिए बाबरा के खानदान का है, मुगल बादशाह का, इसका पेंशन घटा दिए थे सब। तो राजा राम मोहन राय को कहा कि आप ही पढ़े लिखे हैं, जाइए पेंशन बढ़वाइए, तो इसका पेंशन नहीं बढ़ाया था सब। अगला क्वेश्चन कह रहा है हुमायूं नामा किसने लिखा है? हुमायूं नामा को गुलबदन बेगम ने लिखा है। हुमायूं नामा को गुलबदन बेगम ने, गुलबदन बेगम ने लिखा है हुमायूं नामा में। ये किताब दो भागों में है। शुरुआती भाग में बाबर की कहानी है और अंतिम भाग में हुमायूं की कहानी है। ये एकमात्र किताब है जिसे मुगल बादशाह की महिलाओं ने लिखा है। अगला देखिए, नील दर्पण के लेखक कौन है? दीन बंधु मित्र। नील दर्पण में जमींदारों की जो जमींदारी प्रथा की चर्चा है, दीन बंधु मित्र ने इसकी रचना किया है। आईने अकबरी, देखिए अकबर नामा एक किताब है। क्या है? अकबर नामा एक किताब है। इस अकबर नामा किताब में तीन लेसन है, तीन खंड है। एक खंड में अकबर के राजा बनने के पहले की कहानी है, दूसरे खंड में अकबर राजा बनने के बाद क्या किया था, और तीसरे खंड का नाम है आईने अकबरी, जिसमें खुद अबू फजल ने अपने बारे में लिख दिया है। तो ये जानता था अबू फजल कि हमारा किताब तो बिकेगा नहीं, इसलिए एक काम करते हैं अकबर नामा बना देते हैं, उसमें तीन खंड बोलते हैं कि राजा बनने से पहले अकबर की स्थिति, दूसरे खंड में राजा बनने के बाद अकबर ने क्या किया, उसके बाद मैं अबू फजल ने क्या किया। तो किसकी रचना है? अबू फजल। खुद उस अकबरनामा का थर्ड पार्ट है ये, तो अबू फजल ने किया था। हो गया, अकबर नहीं है।
अकबर ने नहीं किया था, फिरदौसी वगैरह नहीं। तुजू के जहांगीरी तो जहांगीर की आत्मकथा। अगला, वंदे मातरम किसने लिखा था? वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलम मातरम, ये वंदे मातरम किसने लिया? बंकिम चंद्र चटर्जी। देखिए वंदे मातरम जो है एक मोटका किताब है, जैसे ये किताब है ना, सपोज कीजिए कोई किताब है, कहाँ कोई सपोज, जैसे ये देखिए, ये ओरिजिनल भारत का संविधान है, जो ओरिजिनल होता है संविधान वो बेयर एक्ट बोलते हैं, ये किताब है। ऐसी ही एक किताब है जिसका नाम है आनंद मठ। एक किताब है जिसका नाम क्या? आनंद मठ। उस आनंद मठ किताब में जो एक बहुत अच्छा श्लोक है जिसका नाम है वंदे मातरम, उसमें से एगो पन्ना फाड़ लीजिए तो आनंद मठ किताब का एगो फाटल पन्ना का श्लोक का नाम है आनंद क्या? वंदे मातरम। तो पूरा किताब क्या है? पूरा किताब है आनंद मठ। इस आनंद मठ किताब के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। इसी किताब का एक महज पेज है जिसे हम क्या कहते हैं? वंदे मातरम। समझा गया? इसे गाने के लिए कई लोग कहते हैं कि ये धार्मिक हमारे हिसाब से गलत है, क्योंकि हमारे संविधान का अनुच्छेद 25 कहता है कि आप अपने धर्म को मान सकते हैं। इस्लाम धर्म के हिसाब से आप अल्लाह के सिवा कहीं किसी दूसरे की पूजा नहीं कर सकते हैं, और अनुच्छेद 25 इस बात की इजाजत देता है। समझ आ गया कि नहीं आ गया? दूसरा समझिए, वंदे मातरम का अर्थ होता है कि हम इसकी, हम इस धरती की पूजा करते हैं, हम इस धरती की पूजा करते हैं। अनुच्छेद 25 कह रहा है कि आप कोई भी धर्म को मान सकते हैं। तो इस्लाम धर्म को मानने वाले जो हैं वो कहते हैं कि हम किसी दूसरे की पूजा नहीं करते हैं, इसीलिए वो अपने माँ बाप का भी पैर नहीं छूते हैं, वो ऐसे सलाम वलाम कर लेते हैं। तो यह है, ये अनुच्छेद 25 कहता है कि हम हम स्वतंत्र हैं मानने के लिए, और वंदे मातरम जो है इसका मतलब होता है क्या चीज? कि हम धरती की पूजा करते हैं। इसलिए मौलाना साहब कह देते हैं कि इसको नहीं बोलना चाहिए, जबकि अगर आप रियलिटी देखिएगा ना <laughs> तो किसी को ये पता नहीं है कि वंदे मातरम, मौलाना साहब इस संस्कृत को हिंदी नहीं कर सकते, उतना पढ़े लिखे ही नहीं है। और अनुच्छेद 25 क्या पता मौलाना साहब को, अनुच्छेद 25 किस भाग में है, कह देंगे अनुच्छेद 25 भाग तीन में है कि चार में, नहीं पता है। लेकिन किसी ने उन्हें कह दिया कि भाई ऐसा ऐसा कांड हो जाएगा तो आप नहीं कर सकते। हद है भैया। हम एक काम करते हैं सबसे, देखिए हम गलत भी हो सकते हैं, कुछ मुस्लिम लोग भी हैं इस बैच में, हिंदू लोग भी हैं, बुरा नहीं मानिएगा। हम बस इतना पूछते हैं कि हम अनाथ आश्रम चलाएं, बहुत से लड़कों को फ्री में भी पढ़ाएं, आप लोग को ग्यारह रुपया में एडमिशन दिए, इतना चिल्लाएं तबीयत खराब होने के बावजूद, बहुत सारा काम है। हमसे जितनी भलाई हो सकती है, चाहे वो पीएम केयर फंड में हो, सब हो सके। और हम अनुच्छेद 25 के तहत हम इस्लाम धर्म को मानते हैं, रोजा भी रखते हैं। हम बस इतना पूछते हैं कि अगर हम वंदे मातरम बोल देंगे तो क्या अल्लाह हमको इस्लाम धर्म से निकाल देगा? हमारी सारी नेकियां भूल जाएगा, हमको सब कुछ कर दे केवल एक शब्द की वजह से। इसका मतलब हम यही समझे ना कि ये जो इंसानियत है, जो अनाथ आश्रम में किया गया काम है, हमारा जो रोजा है या जो भी हम भलाई करते हैं, वो सब पे भारी ये तीन अक्षर है।
अजब हाल है भाई। <laughs> हम ये देखिए, हम किसी को हाँ सही या गलत नहीं कहते, हम बस ये आपसे कहते हैं, चाहे आप कोई भी हो, कोई टीचर हो या कोई पंडित जी हो या कोई मौलाना साहब हो, ये मत सोचिए कि वो जो बोल दिया वही सही है। आप अपने विवेक से सोचिए कि क्या सही हो सकता है या क्या गलत हो सकता है। समझ आ गया कि नहीं आ गया? जो कहते हैं कि वंदे मातरम गलत है, उनसे बस इतना कह दीजिएगा कि वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलेज शीतलाम सस्य श्यामलम मातरम, पूरा जितना है आप पढ़ के सुना दीजिए और पढ़ के ये बता दीजिए कि इसका मतलब क्या है, नहीं बता पाएंगे। समझ आ गया कि नहीं? और ये भी एक आ, भाई एक से एक है भाई, चुनावी एगो मुद्दा बन गया ये, हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम कहना होगा। लो भैया <laughs> वो नया मुद्दा, क्योंकि लोगों को चुनाव में ये तो मतलब नहीं रहता है कि ससुरा जीडीपी माइनस में घुस गया, रोजगार भाड़ में गया, और इस बेसिस पे कोई चुनाव जीत भी नहीं सकता है। बहुत पढ़ी लिखी आई है पुष्पम प्रिया बिहार में, कोई वोटे नहीं देगा उसको, समझा? खैर छोड़िए ये सब चीजों को। रीजन क्या है कि कुछ लोग होते हैं जो दिमा-, दिमाग से सोचते हैं, कुछ लोग होते हैं कि ना हम भी सोच लिए हैं कि हम ना बोलेंगे, माने हमरा कि गला काट देगा तो हम ना बोलेंगे। चलो आगे देखो भैया, अजंता की चित्रकारी किस कथा से संबंधित है? अजंता में जो चित्रकारी है, अजंता जो है महाराष्ट्र में है, और इसमें दीवालों पर न चित्र बनाया गया। वो चित्र किसका है? तो जो जातक ग्रंथ है बौद्ध धर्म का, जो जो उसमें चीजें लिखी गई है उसी को डिजाइन में बनाया गया है। जैसे रामायण में सीता और राम थे, तो राम, राम जी का अगर मूर्ति बना देंगे और कहीं सीता जी की मूर्ति बना देंगे तो ये कहेंगे किससे संबंधित है? तो रामायण से। तो ये किससे संबंधित है? जातक ग्रंथ से। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आगे बढ़ते हैं, जातक ग्रंथ से। पंचतंत्र, ये तो विष्णु शर्मा सबसे ज्यादा वर्ड में भाषाओं में ट्रांसलेट किया गया। चौरानवे नंबर क्वेश्चन क्या है? चौरानवे कट के कहाँ गया होगा? पुरातात्विक खोज और सुमेलित कीजिए, क्या सुमेलित कीजिए? अच्छा चौरानवे ऊपर चला गया। चलिए बाबू देखिए यहाँ ये क्वेश्चन, लोथल, लोथल किस लिए था? तो बंदरगाह था जिसे हम गोदीवाड़ा कहते हैं। कालीबंगा जुता हुआ खेत मिला है यहाँ पर कालीबंगा से। धौलावीरा, धौलावीरा बहुत बड़ा एरिया था, इंडिया पाकिस्तान दोनों में था। यहाँ पकी हुई ईंट भी मिले हैं। बनवाली, बनवाली में हड़प्पा लिपि के बहुत बड़ा, अ, मतलब मोहर वगैरह मिला है, जैसे क्या ना शिवालेख, मतलब एक लेख वगैरह मिला हुआ है जिसपे कई सारे शिव जी का मतलब पशुपति का उस पे क्या बना हुआ है, चिन्ह बना हुआ है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कृष्ण देवराय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? देखिए इसमें तीन चीजें याद रखिएगा, एक कहता है नवरत्न, एक कहता है अष्ट दिग्गज, एक कहेगा अष्ट प्रधान, एक कहेगा त्रिरत्न। समझ गया? ये सारी चीजें याद रखिएगा। अष्ट दिग्गज जो थे वो तेलुगु भाषा के विद्वान थे, अष्ट दिग्गज। लेकिन कह देगा कि अष्ट प्रधान कौन थे, तो अष्ट प्रधान जो थे वो शिवाजी के दरबार में आठ मंत्रियों को क्या कहा जाता था? अष्ट प्रधान कहा जाता था। तो अष्ट दिग्गज जो थे, अष्ट मतलब होता है आठ, अष्ट दिग्गज। ये क्या थे? तेलुगु भाषा, तेलुगु भाषा के आठ विद्वान थे, जिसमें तेनालीराम और अलसी पेडन्ना बहुत महत्वपूर्ण थे। ये बताएँगे कृष्णदेवराय बाबर के समकालीन था। अष्टदिग्गज में सबसे प्रमुख तेनालीराम और अलसी पेडन्ना थे। ये जब क्लास पढ़ाएँगे हिस्ट्री तब समझाएँगे। दूसरा आता है अष्ट प्रधान। अष्ट प्रधान जो थे ये मंत्री लोग थे लोग। किसके? तो शिवाजी के मंत्री थे। शिवाजी जो थे महाराष्ट्र में, उनके क्या थे ये लोग? मंत्री थे। आगे देखते हैं, तीसरा नंबर कह रहा है अष्ट प्रधान के बाद तीसरा देखिए नवरत्न। नवरत्न, ये नवरत्न रत्न जो थे ये दो जगह थे लोग। नवरत्न कितने जगह थे? दो जगह में नवरत्न दो जगह। एक थे विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, विक्रमादित्य लिख देते हैं। यहाँ क्या थे? संस्कृत भाषा के जानने वाले, संस्कृत भाषा के नौ विद्वानों को नवरत्न कहा जाता था। और अकबर के दरबार में विभिन्न विभाग के, कोई जरूरी नहीं कि संस्कृत में, विभिन्न क्षेत्र के नौ विद्वानों को नवरत्न कहा जाता था। ये अकबर के काल में नवरत्न हुआ करते थे। अब त्रिरत्न, बौद्ध धर्म का त्रिरत्न क्या था? बौद्ध धर्म में त्रिरत्न, जैन धर्म में त्रिरत्न और अष्ट या राष्ट्रकूट में त्रिरत्न। ये ज, ये तो हो गया आपका अष्टदिग्गज और नवरत्न वगैरह। अब त्रिरत्न देखते हैं। त्रिरत्न मतलब तीन चीजें, त्रिरत्न, वो नौ गो रत्न था ना। अब त्रिरत्न देखिए, त्रिरत्न एक होगा बौद्ध धर्म का त्रिरत्न, एक होगा जैन धर्म का त्रिरत्न, एक होगा राष्ट्र राष्ट्रकूट का त्रि, त्रिरत्न। राष्ट्रकूट एक वंश था उसका। बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है कि सबसे जरूरी क्या चीज है? महात्मा बुद्ध है। तो बुद्ध सबसे जरूरी बुद्ध है। अगर बुद्ध नहीं है, अगर महात्मा बुद्ध नहीं है तो महात्मा बुद्ध के जो अनुयायी हैं उनके संघ में चले जाइए, और संघ भी नहीं है तो धार्मिक किताब पढ़िए, धम्म। तो ये बौद्ध वाले कहते हैं बुद्धम शरणम गच्छामि, यानी बुद्ध के शरण में जाइए। अब तो महात्मा बुद्ध रहे नहीं, तब कहता है संघम शरणम गच्छामि, जो साधुओं का संघ है ग्रुप में उसमें चल जाइए। तो हमको अगर बौद्ध धर्म अपनाना है तो बौद्ध महात्मा बुद्ध है ये नहीं है तो यहाँ तो जाइए नहीं पाएँगे। आप क्लास लेंगे कि साधु के संग घूमेंगे, हम भी यो नहीं जाएँगे, कहेंगे और आसान रास्ता बताइए। तो कहेंगे ठीक है, धम्मम शरणम गच्छामि, यानी धर्म का किताब ले लीजिए, बौद्ध धर्म का त्रिपिटक, विनय पिटक, सूत्र पिटक, अभिधम्म पिटक, यही पढ़ते रहिए। तो ये बौद्ध धर्म का त्रिरत्न है। जबकि जैन धर्म के त्रिरत्न अलग हैं। इनका कहना है के एफ सी चिकन खाइए, के एफ सी चिकन, के से होता है नॉलेज, एफ से होगा फेथ, सी से होगा कैरेक्टर।
नॉलेज मतलब ज्ञान, फेथ मतलब विश्वास, कैरेक्टर मतलब आचरण। सम्यक ज्ञान यानी हंड्रेड परसेंट ज्ञान होना चाहिए। सम्यक विश्वास, विश्वास होना चाहिए अपने ऊपर कि हम ये कर सकते हैं। सम्यक आचरण, आचरण अच्छा होना चाहिए, ये नहीं कि इधर उधर लाइन मारते रहे, लाइन उन मारना मना है इसमें। राष्ट्रकूट में, तो राष्ट्रकूट में आपके कन्नड़ भाषा के तीन विद्वान थे, जिनमें बोल एक का नाम था पन्न, एक का नाम था पोन्न, एक का नाम था रन्न। ये किस भाषा के थे? तो कन्नड़ भाषा के, कन्नड़ भाषा। तो कन्नड़ भाषा के तीन विद्वानों को भी राष्ट्रकूट का त्रिरत्न कहा जाता है। पन्न, पोन्न, रन्न। हो गया, यानी अष्टदिग्गज, अष्टप्रधान, नवरत्न और त्रिरत्न। यही पूछता है आपका, कहीं ना कहीं से घुमा के पूछेगा। दरोगा वाले में ये पूछा था अष्टप्रधान कौन है पिछली बार का दरोगा में। ये जब आपको क्लास पढ़ाएंगे ना तो ए टू जेड इसके बारे में बता देंगे। हमारे कान से अचानक ना आंधी की तरह वो लग रहा है। अब एक डॉक्टर का हम यूट्यूब पे वीडियो देखें, वो कह रहा है कोरोना का ही नया लक्षण है। <laughs> आगे देखिए, कृष्ण देवराय के दरबार में अष्टदिग्गज तेलुगु भाषा के थे, ठीक है। आठ मंत्री तो शिवाजी में थे। अगला क्वेश्चन कर रहा है विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था का मुख्य कारण। भैया दुनिया का कोई भी वित्तीय व्यवस्था जो पुराना हो गया वो कृषि पर था, क्योंकि उस समय कोई जीडीपी नहीं हुआ करती थी, उस वक्त में कोई आपकी इंडस्ट्री फैक्ट्री नहीं होती थी, केवल दो चीज होता था, या तो खेती कीजिए या तो पशुपालन कीजिए। सबसे बड़ा चीज क्या था? भू राजस्व, यानी खेती पर जो भू राजस्व लगाना रहता था, खेती मतलब जमीन पर टैक्स। आगे बढ़े, छियानवे नंबर, संतानवे, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने हजरत आला की उपाधि धारण कर लिया था? शेर शाह सूरी ने हजरत आला की उपाधि धारण किया था। शेर शाह सूरी को क्या कहा? हजरत आला। शेर शाह सूरी को अकबर का रास्ता दिखाने वाला, पाथ फाइंडर ऑफ अकबर, मतलब अकबर किसके रास्ते पर चला था? शेर शाह सूरी के रास्ते में। शेर शाह सूरी का सबसे बेहतरीन मंत्री कौन था? टोडरमल। टोडरमल था। टोडरमल शेर शाह सूरी के बाद किसके दरबार में चला गया? तो अकबर के दरबार में चला गया। ये 2016 एसएससी एलडीसी का क्वेश्चन था कि टोडरमल किसके दरबार में थे? तो शेर शाह सूरी के दरबार में। बाद में वो चले गए थे किसके दरबार में? तो अकबर के दरबार में। इलाहाबाद की संधि के तहत आपको बताए थे पिछले क्लास में कि बक्सर की लड़ाई जब जीत गया अंग्रेज तो उसने पूरे भारत पर अधिकार कर लिया, साथ में बंगाल वगैरह सब जीत लिया। तो इलाहाबाद संधि के तहत रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का दीवान किसे बना दिया था? मोहम्मद रजा खान को। मोहम्मद रजा खान को बना दिया था। हालांकि आप देखिए मीर जाफर को हटा के मीर कासिम को बनाया, फिर मीर जाफर को बनाया। मीर जाफर पर नजर रखने के लिए इसने किसको बना दिया? मोहम्मद रजा खान को। समझ में आ गया? यही सब तो देश बर्बाद कर दिया सब। आगे बढ़ते हैं।
सूची एक को सूची एक को सूची दो से मिलाइए। विनोबा भावे महाराष्ट्र के पवनार के रहने वाले थे। इन्होंने भूदान आंदोलन चलाया था। भूदान मतलब जिनके पास जमीन जाते हैं वो गरीबों को जमीन दान दे दे, यानी भूमि दान में दे दे, भूदान आंदोलन। इन्हें एशिया का नोबेल पुरस्कार यानी रेमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया था। अगला देखते हैं हम लोग, मेधा पाटकर, ये नर्मदा नदी पर जो बांध बनाया जा रहा था जिससे कि बहुत सारे गांव डूब गए, इसके लिए इन्होंने आंदोलन चलाया था, नर्मदा बचाओ आंदोलन। सुंदरलाल बहुगुणा, ये पर्यावरण को बचाने के लिए लोग, लोग पेड़ काटने आते थे तो ये पूरे गांव वाले पेड़ पे ऐसे सट जाते थे, कहते थे चिपक जाओ पेड़ पर, काटना है तो पहले हमको काटो। तो पर्यावरण बचाने के लिए चिपको आंदोलन, समझ आ गया कि नहीं? एक शायर ने क्या लिखा था, शायरी लिखा था कि पेड़ काटने आए थे कुछ लोग मेरे गांव में, अभी तेज धूप है ये कहकर बैठे हैं उसी पेड़ की छांव में। समझे? नहीं समझा सब, कोई बात नहीं। <laughs> नहीं समझ पाते तो हम क्या करें यार। जयप्रकाश नारायण बिहार के रहने वाले थे, संपूर्ण क्रांति चला दिया था, सब इन्हीं के चेला है सब। बिहार में जितना बूढ़ सूढ़ नेता देख रहे हैं ना, सब इन्हीं का झंडा धोया था सब, चाहे वो लालू यादव हो, चाहे सुशील मोदी हो, चाहे नीतीश कुमार हो, जितना भी देख रहे हैं रामविलास पासवान, सब जयप्रकाश नारायण में चेला का काम कर रहा था। समझा गया? अब ऑप्शन जो होगा सजा लीजिए। स्वतंत्रता के पश्चात भारत के किस राज्य में पहली गैर कांग्रेसी राज्य सरकार बनी थी? उन्नीस में केरल में बनी थी तेलुगु देशम पार्टी की। गैर कांग्रेसी का मतलब ये कि जब देश आजाद हुआ तो सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस थी, दूसरी पार्टी कोई थी ही नहीं, तो कहीं भी चुनाव होता था तो कांग्रेस ही जीत जाती थी। तो कह रहा है कि पहली बार वो कौन सा ऐसा राज्य था जहां कांग्रेस न जीत के दूसरी पार्टी जीती थी, तो उन्नीस सौ छियासठ में केरल में तेलुगु देशम पार्टी जीती थी। लेकिन कहेगा कि देश में पहली बार, यानी पूरे देश में, यानी प्रधानमंत्री के चुनाव में पहली बार कांग्रेस का भारी थी, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में हटी थी। पहले प्रधानमंत्री कौन बने थे? मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई, लोल था ही ससुरा मोरारजी देसाई। दो सौ हमारे जो रॉ के एजेंट थे उनको कटवा दिया ये पाकिस्तान में, लोल था ही। वहां के राष्ट्रपति को फोन करके कह दिया कि हमारे जासूस बता दिए हैं कि आपके परमाणु ठिकाने में क्या हो रहा है। बसु का गिरे ससुरा, यहाँ तो इंडिया के जासूस है सब, खोज खोज को एक हक ठो हमारे रॉ के एजेंट को दो दो साल में जान लिया गया है, तनी तनी काटा गया है, बता तुम्हारा मिशन क्या है। लेकिन हमारे देश के वीर जासूस जो थे नहीं बताया, दो साल में चमड़ी उधेड़ उधेड़ के काट दिया सब, लेकिन नहीं बताया। सलाम करते हैं ऐसे वीर सपूतों को जो इन जैसे जाहिल प्रधानमंत्रियों के वजह से अपने वतन की मिट्टी नसीब नहीं हुई, उनके अर्थियों को, उनकी अस्थियों को इस गंगा माँ की उनकी जल नसीब नहीं हुआ। जबकि कहा जाता है कि मुसलमान हो तो अपनी ज़मीन में दफन हो और हिंदू हो तो गंगा माँ में उसकी अर्थी अस्थियों को जलाए, बहाया जाएगा। ऐसे लोग की वजह से क्या कहेंगे? इस देश को किसने लूटा यार? क्या बोले हम? मोरारजी देसाई ऐसे प्रधानमंत्री, क्या करोगे भैया तू लोग प्रधानमंत्री बन के? अरे कुछ सीखो। अटल बिहारी वाजपेयी देखिए कितने जबरदस्त प्रधानमंत्री। इंदिरा गांधी को देखिए, बांग्लादेश, मनमोहन सिंह को देखिए, अर्थव्यवस्था को कितना संभाला था। जब मनमोहन सिंह वित्त मंत्री थे ना तो हम लोग का देश जो था पंद्रह दस दिन का पैसे बचा थे हम लोग के देश के पास। अच्छे अच्छे चलो नरेंद्र मोदी अभी चल रहे हैं क्योंकि देश में ना दस पंद्रह साल के बाद ही पता चलता है आपका काम अच्छा है कि खराब है। समझ आ गया नहीं आ गया? आज थोड़ी है, दस साल बाद पता चलेगा कि कोरोना में जो पीएम फंड में पैसा दिया गया था वो सच में यूज हुआ था कि घोटाला हो गया था। तो कुछ साल बाद पता चलता है। रनिंग में किसी चीज को अच्छा या खराब नहीं बता सकते। आगे देखिए, इसमें कौन सा होगा? केरल में। अगला करा पहली पहली मुस्लिम महिला शासिका, पहली मुस्लिम महिला जिसने भारत पर शासन किया, रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान, इसका ये एक बहुत ही योग्य पढ़ी लिखी थी, लेकिन देखिए मुसलमान धर्म में महिलाओं को उतना वैल्यू नहीं है और इवन हिंदू धर्म में भी मुसलमान महिलाओं को पुरुषों से नीचे रखा गया। लेकिन जब दोनों की बात करिएगा ना तो हिंदू धर्म में महिलाओं को कहीं कहीं ज़्यादा इज्जत है, मतलब ज़्यादा वैल्यू है। वो समाज में बाहर जा सकती हैं, मंदिर में पूजा करने के लिए भी जा सकती हैं, मतलब ज़्यादा। लेकिन इस्लाम में कुछ ज़्यादा ही रोक है, वो मस्जिद में नहीं जा सकती, नमाज पढ़ने, घर में पढ़िए। तो इसलिए ये महिला होकर शासन करेगी तो मंत्रिमंडल में बैठना ही पड़ेगा, इसलिए सारे लोगों ने इसका विरोध किया। बाद में मरा गई। यो ससुरी बहुत खचरी थी, एगो लड़का से दिल्ली में भी फसल थी और हरियाणा में भी जाके फंस गई, तो एगो दू दू को फंसेगी तो दिक्कत ना हो जाएगा। खैर आजकल तो ये कॉमन हो गया है। आगे देखिए, चित्रकला की गांधार शैली। देखिए गांधार शैली किसे कहते हैं? काला पत्थर, यहाँ काला रंग से लिख देते हैं गांधार शैली को। गांधार शैली क्या कहा है ना? काला पत्थर। काला पत्थर से अगर मूर्ति बनाएंगे ना तो ये गांधार शैली होती है। गांधार शैली, गांधार शैली का निर्माण जो हुआ था वो कनिष्क के शासनकाल में हुआ था, कनिष्क। और कनिष्क जो थे वो बौद्ध धर्म को मानते थे। लाल पत्थर से जो हुआ था, लाल पत्थर से, इसे कहा गया था मथुरा शैली, मथुरा शैली, मथुरा शैली से हुआ था। तो कह रहा है गांधार कला शैली का विकास किसके समय हुआ था? तो कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? कनिष्क। यही सोचा कनिष्क तो है ही नहीं है। ओ कनिष्क के शासनकाल में चौथी बौद्ध संगीति हुई और बौद्ध धर्म दो भाग में टूट गया। जो पुरानी परंपराओं को मानते थे उन्हें कहा गया हीनयान, और जो थोड़ा मॉडर्न थे उसे कहा गया महायान। और महायान के मानने वाले थे कनिष्क। अतः कनिष्क नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, कनिष्क मानते थे बौद्ध धर्म के महायान शाखा को। ये हो गया महायान शाखा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को कोई दिक्कत नहीं है? आगे बढ़े, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं।
तबीयत ठीक है नहीं, गला भी बजा हुआ है, समझे? आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, कल पढ़ाएँगे, ठीक है? आज के लिए इतना, देखिए देखिए मेरा आवाज़ भी भारी लग रहा होगा और गला भी बज रहा है हमको, समझ आ गया? तो इसलिए कोरोना के बीच में गला सांस से प्रॉब्लम जो होती है उससे ज़्यादा ज़बरदस्ती नहीं करना चाहिए कि कब क्या निकलेगा कोई ठीक नहीं रहता है। आज के लिए इतना ही, आज का क्लास थोड़ा कम रहा है, फिर हम आपको सैटरडे को ज़्यादा लंबा क्लास ले लेंगे। अगर ज़्यादा वीडियो में लेट हो जाएगा तो हम रिकॉर्डेड करके भी डाल देंगे, अगर लाइव नहीं रहा पाया तो, समझा क्या? अगर बाई दी में मान लीजिए तबीयत कभी डॉक्टर बोल दिया कि नहीं रेस्ट लीजिए या फिर कुछ प्रॉब्लम निकल जाता है तो हम रिकॉर्डेड भी डाल देंगे, लेकिन अगर ठीक ठाक रहेंगे तो लाइव ही आएंगे, क्योंकि लाइव में हमको ही आसान रहता है, आए पढ़ा के चल गए। रिकॉर्डेड में एक बार रिकॉर्ड करो फिर उसको अपलोड करो, ताम झाम होता है, समझ में आ गया कि नहीं? मिलेंगे ना अब नेक्स्ट क्लास में, आगे 104 से फिर डिस्कस कराएंगे, 104 या 103 से, ठीक है? अगले क्लास में मिलेंगे, जय हिंद।